नमस्कार साथियों, मैं मिंटू सिंह आपका स्वागत करता हूं Vision Academy की ऑनलाइन क्लास में। देखिए, हम ऐसे कर रहे थे इन प्रेज ऑफ इग्नोरेंस और उसके हमने सेवन पैरा को एक्सप्लेन कर लिया था और आज हम करने जा रहे हैं पैरा नंबर एट। तो करते हैं शुरू। Now albeit Mister Reid boasteth not without reason. देखिए, now albeit Mister Reid boasteth, इसका मतलब है बोस्ट करना, घमंड करना, कि मिस्टर रीड को इस बात का घमंड है, not without reason, और ये घमंड बिना किसी कारण के नहीं है। किस बात का? That his is the only Salopian house, कि उसकी जो दुकान है एकमात्र ऐसी दुकान है जो इस पेय पदार्थ को सर्व करती है। उसको इस बात का बहुत ज़्यादा घमंड है और ये घमंड अकारण नहीं है, बिना किसी कारण के नहीं है, इसका भी एक कारण है। उसका मानना है, मिस्टर रीड का मानना ये है कि सबसे बेहतर जो सेसाफ्रॉस सर्व होता है मेरी शॉप शॉप पर ही होता है। Yet be it known to thee, reader, if thou art one who keepest what are called good hours, कि रीडर फिर भी अगर आप जल्दी सो जाते हैं, आगे कंडीशन बताता है कि जल्दी, अगर आप जल्दी सो जाते हैं, ठीक है, और सुबह जल्दी उठ जाते हैं, रात को आप जल्दी जाकर सो जाते हैं, मतलब आपका रूटीन प्रॉपर है, ठीक है, आप उन लोगों की तरह नहीं हो कि जो बहुत जल्दी काम पर चले जाते हैं, रात को लेट आते हैं। तो गुड आवर्स उसी को कहा गया है कि सही समय पर आप सो जाते हो। तब क्या होगा, thou art happily ignorant of the fact, तब आप इस फैक्ट से अनजान होंगे। किस फैक्ट से? He hath a race of industrious imitators who form stalls and under open sky, कि जिस प्रकार से हर इंडस्ट्री में इमिटेटर होते हैं, नकल करने वाले होते हैं, देखो देख इसने काम कर लिया तो दूसरे बंदे भी कर लेते हैं। तो अगर आप रात को जल्दी जाकर सो जाते हैं तो आपको ये नहीं पता चलेगा, आप इस बात से अनजान हैं, क्योंकि उसकी तरह के बहुत से वेंडर्स हैं जो इस तरह का सेसाफ्रोस बेचते हैं। ये लाइन लिखी हुई है ना, he hath a race of industrious imitators, मतलब जो उद्योगपति होते हैं, जो उद्योग धंधा करने वाले हैं, उनके इमिटेटर्स होते हैं, तो उसकी भी एक प्रजाति है, पूरी पूरी रेस है जो नकलची लोगों की रेस है, मतलब उसकी जैसे कई दुकानें खोल रखी हैं। Who from stalls and under open sky dispense the same savoury mess to humbler customers, इन गरीब ग्राहकों को ऐसा ही पेय पदार्थ सर्व करते हैं, इनकी पूरी एक रेस है। At the dead time of dawn, मतलब जो सूर्योदय से हो, सूर्योदय होने से पहले का समय होता है, यानी कि लेट नाइट बारह बजे के बाद, ठीक है, दो तीन बजे का समय होता है, या फिर सूर्योदय से होने से पहले का समय होता है, उस समय में when The rack, rack कहा गया किसी शराबी व्यक्ति को। When the rake reeling home from his midnight cup, लड़खड़ाता हुआ, रीलिंग करता हुआ, लड़खड़ाता हुआ घर को वापस आता है। मिडनाइट कप का मतलब रात को लेट नाइट तक पीते रहते हैं, बारह भी बज जाते हैं, कई बार एक भी बज जाता है और काफ़ी लेट हो जाते हैं घर आते हुए। तो वो लड़खड़ाते हुए आते हैं क्योंकि उन्होंने बहुत ज़्यादा शराब के प्याले पी रखे हैं। वो लड़खड़ाते हुए चलते हैं। And the hard handed artisan leaving his bed to resume the premature labour of the day, jostle not unfrequently to the manifest disconcerting of the former for the honour of payment. देखिए इस लाइन का मतलब समझिए आप कि रात को जो लेट नाइट कमर होते हैं वो शराब पीकर लेट आते हैं और इधर से तो उनके तो आने का समय होता है शराब पी के, ये जो गरीब बच्चे हैं इनका सुबह उठ के जाने का समय हो जाता है, काम पर जाने का समय होता है, क्योंकि ये सुबह जो चिमनियाँ जलने से पहले इनको साफ़ करना होता था, तो सुबह जल्दी जाकर उन चिमनियों को साफ़ करते थे। तो वो क्या करते हैं, हार्ड हैंडेड आर्टिजन किसको कहा गया है, chimney sweepers को कहा गया है। काम कर करके इनके हाथ बड़े हार्ड हो जाते हैं। Leaving his bed to resume the the premature labour of the day, अपने बिस्तर को छोड़ देते हैं और अपने काम पर लग जाते हैं। ठीक है, प्री मैच्योर इसलिए कहा है क्योंकि अभी दिन निकला नहीं है, उससे पहले ही ये चले जाते हैं। जौसल धक्का मुक्की करते हैं, not unfrequently to the manifest disconcerting the former, मतलब किनके साथ करते हैं, जो फॉर्मर रैक्स की बात हुई है, जो शराबी लोगों को धक्का मार देते हैं, धक्का मुक्की करके आगे निकल जाते हैं। For the honours of payment, honours of payment का मतलब है कि सड़क पर चलने के लिए, मतलब उधर से वो लड़खड़ाते हुए लहराते हुए चल रहे होते हैं, इनको जाने के लिए रास्ता चाहिए होता है, तो ये धक्का मार के बड़ी आसानी से आगे निकल जाते हैं, क्योंकि वो तो शराबी होते हैं, उनको क्या है होश नहीं होता, इसलिए बड़ी आसानी से ये बच्चे उनको धक्का मार के आगे निकल जाते हैं। ओके, नेक्स्ट देखिए, it is the time when in summer between the expired and not yet reilluminate kitchen fires, the kennels of out fair metropolis give the fare less satisfactory odours. तो ये वो समय होता है, देखो इट इज़ द टाइम, ये वो समय होता है इन समर, समर सीजन में कई बार, एक तो सुबह बता दिया जल्दी लेट नाइट का, ठीक है, और दूसरा टाइम क्या है कि गर्मी के महीनों में between the expired and not yet reilluminate, ठीक है, रील्यूमिनाइट का मतलब है दोबारा नहीं, मतलब सुबह का नाश्ता तो तैयार कर लिया है चिमनियों से, शाम के रास्ते ना जो खाना बनाना है शाम का, उसके लिए भी चिमनियाँ जलाई नहीं है, तो शाम सुबह की चिमनी ठंडी हो गई है, उस समय की बात कर रहा है kitchen fire. The kennel of fair metropolis give For the their less satisfactory odours. तो उस समय क्या होता है, तो बहुत ही ज़्यादा दुर्गंध उत्पन्न हो जाती है कि सबने खाना वगैरह बना लिया है तो चिमनियों से जो धुआं निकल रहा है उस धुएं से क्या है, बहुत ज़्यादा दुर्गंध उत्पन्न हो जाती है। ओके, द रैक, वो शराबी, who wish to dissipate his overnight vapour in more grateful coffee curses the ungenial fume as he passed. तो वो शराबी जिसने रात को बहुत ज़्यादा पी रखी थी, सुबह उसके मुंह से दुर्गंध आती है, तो उस दुर्गंध को कम करने के लिए, ठीक है, या फिर रात का हैंगओवर कम करने के लिए क्या है कि एक ग्रेटफुल कॉफ़ी पीते हैं, कॉफ़ी पीना पसंद करते हैं। जिनको कॉफ़ी पसंद है, जब वो इधर से गुजरते हैं, curses the ungenial fume, ungenial fume कहा गया है जो सैसाफ्रॉस से उठती हुई भाप है, उनको उसकी दुर्गंध अच्छी नहीं लगती, उसको कर्स करते हैं, उसको अपशब्द बोलते हैं जैसे ही वहाँ से गुजरते हैं, तो उनके लिए अच्छी नहीं होगी। But the artisan stop to taste and bless the fragrant breakfast. लेकिन जितने ये chimney sweeper हैं यहाँ उसको टेस्ट करने के लिए रुकते हैं और ब्लेस करते हैं इस फ्रेगरेंट जो वेपर इसके स्टीम निकल रही होती है, ब्रेकफास्ट जो है इसको प्रेज करते हैं। देखो इस पैरा में यही बात बताई है, मोटी मोटी बात आप समझ लो। इसमें ये बताया गया कि एक तो मिस्टर रीड है, उसको किस बात का घमंड है, वो सोचता है कि मेरा एकमात्र ये दुकान है जो इस सैसाफ्रोस को सर्व करती है। दूसरा क्या है, ये जो बच्चे हैं सुबह जल्दी उठ जाते हैं और रात को जो शराबी लेट आते हैं उनको धक्का मारते हुए आगे निकल जाते हैं, ठीक है। शराबियों को ये सैसाफ्रोस की दुर्गंध, जो फ्रेगरेंस, जो स्टीम उठती है वो नहीं इसको पसंद आती होगी, उनको दुर्गंध लगती है, लेकिन बच्चों के लिए ये एक सुगंध है, उनको बड़ी अजीब लगती है। मैंने दुर्गंध और सुगंध शब्द दोनों यूज किए हैं। बच्चों के लिए तो वो बहुत ही सुगंधित है और जो शराबी हैं उनको उनसे दुर्गंध आती है, बुरी लगती है, इसलिए वो इसको कर्स करते हैं, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट पैरा की ओर। नेक्स्ट पैरा देखिए, this is Salop the precious herb woman's darling. तो इसी सैसाफ्रोस को क्या कहा गया है, सैलूप कहा गया है, ठीक है। तो ये जो हर्ब वुमेन है, सुबह जो जड़ी बूटियाँ या पत्तियाँ इकट्ठी करने के लिए जो जाती है, उस हर्ब हर्ब वुमेन का बहुत ही प्रिय पेय पदार्थ है, उसको बहुत प्यारा लगता है। The delight of early gardener, या जो सुबह माली है बागवानी करने के लिए जाते हैं उनको भी ये सैसाफ्रॉस अच्छा लगता है। Who transport his smoking cabbage, smoking cabbage का मतलब है ताज़ी सब्जी, पत्ता गोभी जिसको कह देते हैं, ताज़ी सब्जी। स्मोकिंग होता है ना, कोई चीज़ स्मोक करती हुई आ रही है तो मतलब अभी भी ताज़ी बनी है, इसलिए स्मोकिंग कैबेज वर्ड यूज हुआ है। तो अपनी ताज़ी सब्जी को लेके आते हैं बाय ब्रेक ऑफ डे, दिन निकलते ही, from Hammersmith to Covent Garden's famed piazzas.
The delight. तो उन मालियों को भी आनंद आता है जो हैमर स्मिथ से, ठीक है, हैमर स्मिथ से सब्जी तोड़कर एक फेमस सब्जी बाज़ार है पियाजास, वहाँ पर लाते हैं और रास्ते में वो क्या है इस सेसाफ्रॉस को पीते हैं, उनको भी ये बड़ा आनंद देता है। And oh I fear too often the envy of unpenied sweep. तो कई बार क्या है मुझे बड़ी ईर्ष्या या मुझे बहुत ही बुरा लगता है इन जो स्वीप है, इन स्वीपर्स के लिए। क्यों? क्योंकि ये जो हर्ब वुमेन है वे वह यह भी कमाती है, ये भी पी लेती है, जो गार्डनर हैं ये भी पैसा कमाते हैं तो जब मन करता है तो इसको पी लेते हैं। लेकिन ये जो छोटे बच्चे हैं ये इसको पी नहीं पाते हैं, जब इनका मन होता है पीने का तब वो क्या करते हैं, him shouldest thou haply encounter, ऐसे बच्चे को अगर संयोगवश आप मिल जाओ, इनकाउंटर होता है सामने आ, आ जाना, संयोगवश हैपली, इन बच्चों को अचानक अगर आप मिल जाओ, with his dim visage pendant over the grateful stream, regale him with sumptuous basin. तो आप क्या करो, अब किसी बच्चे को अचानक आप ऐसे देख लो कि कोई बच्चा इस पर बिल्कुल ही अपने आप को उड़ेल रखा है उस बेसिन के ऊपर, वो स्टीम ले रहा है उसकी, मतलब उसका बड़ा मन कर रहा है, उसका जी ललचा रहा है उसको पीने का। अगर आपको ऐसा बच्चा मिले तो आप उसको ख़रीद कर दे दीजिए, आप उसको ख़रीद कर दे दीजिए। क्या होगा, it will cost thee but three half pennies, इससे तुम्हारा ज़्यादा खर्चा नहीं होगा, थ्री हाफ पेनीज, ठीक है, तीन हाफ पेनीज देनी पड़ेगी इसके लिए आपको, ठीक है, मतलब टोटल डेढ़ पेन, पेनी देनी पड़ेगी। And a slice of delicate bread and butter and added half penny, और अगर एक ब्रेड और बटर और भी देना चाहते हो साथ में, इस सेसाफ्रॉस के साथ आप ब्रेड और बटर भी देना चाहते हो तो आप उसको एक हाफ पेनी और लगेगा, एक ब्रेड बटर और ये खरीद के दे दें। इससे क्या होगा, so may thy culinary fires eased of the overcharge secretion from thy worse place hospitality. इससे क्या होगा, ऐसे बच्चे की हेल्प करने से तुम्हारी जो कुलनी फायर है, तुम्हारी रसोई की जो आग है, उसका चार्ज थोड़ा कम हो जाएगा, तुम्हें भी फ़ायदा होगा उनको, क्योंकि वो बच्चे अगर काम करेंगे, वो इतनी मेहनत तुम्हारे लिए करते हैं कि तुम्हारी जो रसोई में चिमनी लगी हुई है उसको साफ़ करते हैं, इसलिए उसका फ्यूल अच्छे से जलता है, तो तुम्हें फ्यूल का खर्च भी कम करना पड़ता है। और क्या होता है कि तुम्हारे घर गेस्ट वगैरह आते हैं, उनके लिए जब खाना बनाते हो तो बहुत सारा फ्यूल खर्च होता है, और अगर चिमनियाँ साफ़ नहीं होंगी तो और भी ज़्यादा फ्यूल लगेगा, तो आपका ओवर चार्ज है वो कम हो जाएगा इससे।
दूसरी बात, curl up a lighter volume to the waking so many descending soot never taunt thy costly well ingredient soup. ना तो जो आसमान में कालिख उड़ जाती है, धुएं के साथ छोटे छोटे राख के कण उड़ते हैं, तो वो भी क्या नहीं, जो आसमान में फैल जाते हैं वो भी तुम्हारे जो अच्छे मसालों वाला सूप बना हुआ है, तुम्हारे अच्छे पकवान बने हुए हैं, वापस उस पर गिर के उसको ख़राब नहीं करेगा। जैसे अपने रसोई में कुछ बना रहे हैं और धुआं निकल रहा है, उसके साथ थोड़ी सी राख उड़ रही है, तो वो क्या है, अगर चिमनी साफ़ नहीं होगी तो उस खाने के साथ मिक्स होती जाएगी या आसमान में जाकर फैल जाएगी, तो वापस वो नीचे गिरेगी, तो तुम्हारा जो वेल इंग्रेडिएंट्स सूप है वो भी ख़राब नहीं होगा। और ना ही nor the odious cry quick reaching from street of the fire chimney. देखो मान लो अगर वो चिमनियाँ सही ढंग से साफ़ नहीं की जाएँ तो उनमें आग लग जाएगी, तो तुम्हें शोर एक और सुनाई देने को मिलेगा। क्या शोर सुनना पड़ेगा? फायर ब्रिगेड की गाड़ियाँ जो शोर करती हुई आती हैं। Invite the rattling engine, rattling engine कहा गया है फायर ब्रिगेड की गाड़ियों को, from ten adjacent parishes to disturb for casual scintillation thy peace and pocket. तो उससे क्या है, तुम्हारी शांति भी भंग हो जाएगी, तुम्हारी पॉकेट को भी खर्चा बढ़ जाएगा। तो इसमें जो लेखक है यही बताना चाहता है कि ये जो सूप है एक तरह का सैसाफ्रोज है, ये गार्डनर को और ये हर्ब वुमेन को भी आनंद देता है, लेकिन उनका जब मन करता है वो पी सकते हैं। लेकिन एक chimney sweeper है, ये सिर्फ अपने आप उसकी स्टीम का आनंद ले सकता है, खरीद कर उसको पी नहीं सकता। और अगर रीडर्स तुम्हें कभी कोई ऐसा मिल जाए तो उसको ख़रीद के दे दो। ऐसा मत सोचना कि आपका खर्चा हो गया, इससे तुम्हें ही फ़ायदा होगा, क्योंकि वो लोग तुम्हारे लिए बहुत मेहनत करते हैं। एक तो तुम्हारा चिमनी में होने वाला जो फ्यूल का खर्चा है उसको कम कर देते हैं, दूसरा कि फायर ब्रिगेड को के आने की नौबत नहीं आती, क्योंकि अगर वो चिमनियाँ सही ढंग से प्रॉपरली साफ़ ना करें तो फायर ब्रिगेड वगैरह वहाँ पर आएगी और तुम्हें शोर सुनाई देगा और बहुत ज़्यादा नुकसान भी होगा। तो ये तुम्हारे लिए फ़ायदेमंद है, इनको जब मन करे आप इनको क्या करो, एक प्याला सैसाफ्रोज़ का ख़रीद कर दे दें, इससे आपकी भी भलाई होगी और इनकी भी भलाई होगी। चलिए अब देखते हैं पैरा टेन। तो पैरा टेन में लेखक कहता है, I am by nature extremely susceptible of street affronts. वो कहता है कि मेरा नेचर ही ऐसा है, I am by nature extremely susceptible. Susceptible का मतलब है सेंसिबल, संवेदनशील, मतलब बहुत जल्दी मेरे को फील हो जाता है, मैं बहुत ज़्यादा संवेदनशील हूँ। ऑफ स्ट्रीट अफ्रंट, जो गली में लोग मुझे मिलते हैं सामने और उनको जो मिलकर वो बात करते हैं या टॉन्ट करते हैं, उनके प्रति बड़ा संवेदनशील हूँ। The jeers and taunts of populace, जितने भी लोग पॉपुलेशन मुझे मिलती है, मुझ पर हंसती है या टॉन्ट करती है, तो मैं बहुत जल्दी माइंड कर लेता हूँ उनको। The low bred triumph they display over the casual trip, कभी कभार अचानक मिल जाते हैं तो वो लो ब्रेड नीचे कुल में पैदा होने का संकेत देते हैं जब वो आपके ऊपर हंसते हैं या आप पर टॉन्ट करते हैं। और स्प्लैश्ड स्टॉकिंग मतलब किसी की जुराबें गीली हो गई हैं, कहीं गिर जाने के कारण या पानी में पैर पड़ जाने के कारण अगर किसी के जुराबें ऑफ अ जेंटलमैन, किसी जेंटलमैन की जुराबें गीली हो गई तो लोग हंसते हैं, टॉन्ट मारते हैं, तो मुझे क्या है बहुत ही बुरा लगता है। मैं बड़ा संवेदनशील हूँ इन चीज़ों के प्रति। Yet I can endure the jocularity of young sweep with something more than forgiveness. लेकिन फिर भी अगर कोई स्वीप हंसता है किसी के ऊपर या मेरे ऊपर तो मुझे क्या है, मैं माफ़ कर देता हूँ, ठीक है, मैं उसको सहन कर सकता हूँ क्योंकि मैं माफ़ कर देता हूँ कि इनको हंसने का मौका नहीं मिलता, कभी कभार इनको हंसने का मौका मिलता है, इसलिए मैं उनको माफ़ कर देता हूँ। वैसे लेखक का नेचर है कि उसको पसंद नहीं है कोई गली में जाते हुए उस पर हंसे या किसी पर भी हंसे, लेकिन अगर एक chimney sweeper ऐसा करता है तो उसको वो माफ़ कर देता है, वो सहन भी कर सकता है। In the last winter but one, pacing along Cheapside with my accustomed precipitation, when I walked westward, a treacherous slide brought me upon my back in an instant. तो क्या हुआ, एक घटना बताता है, अपने जीवन से जुड़ा हुआ एक इंसिडेंट बताता है कि एक बार, ठीक है, पिछली सर्दियों की बात है, तो मैं चीप साइड में जा रहा था और अचानक क्या हुआ, मैं वहाँ पर गिर गया। जब वेस्टवार्ड की तरफ जा रहा था तो एक ट्रेचरस स्लाइड एकदम से फिसल गया और brought me upon my back, और वो पीठ के बल गिर गया। इन एन इंस्टेंट, तत्काल ही, तुरंत ही। I scrambled up with pain and shame enough, yet outwardly trying to affect it down as if nothing had happened. मतलब मैं डर से कांप गया, डर से सहम गया, लेकिन मैंने क्या है ऐसा दिखाने की कोशिश की कि कुछ नहीं हुआ। एकदम से गिरा, शर्म भी आ रही थी और दर्द भी हो रहा था, लेकिन ऐसा शो किया कि कुछ ही नहीं हुआ, वो खड़ा हो गया। When the roguish grin of one of these young wits encountered me, तभी क्या हुआ, रॉगिश होता है शैतान, तभी एक इनमें से शैतान बच्चे ने मुझ पर हंसना शुरू कर दिया। Encountered me, there he stood, वो वहाँ पर खड़ा था, pointing me out with his dusky finger, अपनी काली सी उंगली से मेरी तरफ इशारा कर रहा था, टू the mob, भीड़ को बता रहा था वो गिर गया, वो गिर गया, इस तरीके से शो कर रहा था। And to a poor woman, I suppose his mother in particular, particular till he tears for exquisiteness, exquisiteness of the fun worked themselves out at the corners of his poor red eye. तो वो जब मैं गिर गया तो बच्चे ने बड़े आनंद के साथ मेरी तरफ इशारा किया, उंगली की, भीड़ को बताया और उस एक औरत को बताया कि वो देखो बंदा गिर गया है। और औरत वो उसकी माँ थी, ऐसा मैं मानता हूँ कि उसकी माँ थी जिसको उसने बताया। और उसकी आंखों से पानी आ गया हंस हंस कर, जो आंखें लाल हुई पड़ी थी, ठीक है, पुअर रेड आइज, ओके, उसके जो आंखों के किनारे थे उसमें पानी आ गया। Red from many previous weeping, हो सकता है वो आंखें रो रो कर लाल हुई हों। एंड सूट इन्फ्लेम्ड, या उसमें वो काला धुआं कालिख चली गई हो, इसके कारण लाल हुई पड़ी थी। तो उन लाल आंखों में आंसू आ गए, तब तक वो हंसता रहा, हंस हंस कर आंखों में पानी आ गया। Yet twinkling through with his such a joy, फिर भी वो आंखें बड़े आनंद के साथ चमक रही थी। Snatched out of desolation that Hogarth, but Hogarth has got him already, how could he miss him. तो ऐसा लग रहा था कि वो तस्वीर जो है, एक पेंटर है, फेमस पेंटर होगार्थ, उसको पेंट करनी चाहिए थी, लेकिन होगार्थ से ये बच्चा कैसे मिस हो गया, उसने इसको कैसे चित्रित नहीं किया, उसने ऑलरेडी कर दिया है। कैसे? In the March of Finchley grinning at pieman, ठीक है, होगार्थ जो है ऐसे सीन को कभी मिस नहीं कर सकता। तो उन्होंने एक तस्वीर ऑलरेडी बनाई थी एक पाई मैन पर, एक ब्रेड बेचने वाले पर, ठीक है, छोटे छोटे केक बेचने वाले बंदे पर एक छोटा सा, ठीक है, बच्चा हंस रहा था। There he stood as he stand in the picture, और सेम उसी तरीके से होगार्थ ने जो तस्वीर बनाई थी फेमस पेंटर ने, सेम वे उसी तरीके से वो वहाँ खड़ा मुझ पर हंस रहा था। ओके, इरिमूवेबल मतलब बिल्कुल नहीं हिल डुल रहा था। As if the jest was last forever, ऐसा लग रहा था कि वो हंसी हमेशा हमेशा के लिए उसके चेहरे पर ऐसे ही रहेगी। तो वो बच्चा बिल्कुल टस से मस नहीं हुआ, वहाँ से वहाँ हंसता रहा और हंसता रहा। ऐसा लग रहा था जैसे होगार्थ की बनाई हुई कोई फेमस पेंटिंग हो। ओके, नेक्स्ट देखते हैं। With such a maximum of glee and minimum of mischief, उसकी जो हंसी थी उसमें आनंद ज़्यादा था, शैतानी कम थी। कुछ तो शैतानी के कारण शरारती बच्चे होते हैं इसलिए हंसते हैं, लेकिन वो आनंद से हंस रहा था, उसको बड़ा आनंद आ रहा था। In his mirth for the grin of genuine sweep hath absolutely to malice in it. तो वो कहता है कि अगर कोई और बंदा होता तो मुझे बड़ा ही बुरा लगता, दुर्भावनापूर्ण लगता, लेकिन ये एक जेन्युइन स्वीप था और इसकी खुशी के लिए मुझे बुरा नहीं लगा। That I could have been content if the honour of a gentleman might endure it. तो मैं इस बात से संतुष्ट हूँ कि एक जेंटलमैन का जो मान सम्मान है इसको सहन कर सकता है। To have remained his butt and mockery till midnight, कि इसी कंडीशन में मिडनाइट तक ऐसे ही पड़ा रहना चाहता था कि अगर उसके गिरने से किसी गरीब को, किसी chimney sweepers को क्या हंसी आ रही है, वो कुछ समय के लिए प्रसन्नता दे सकता है, तो वो इसी तरीके से वहाँ पड़ा रहना चाहता था। तो देखिए इस पैरा में आपको क्या बताया गया है, इसमें लेखक ने खुद के बारे में बताया गया कि उसका व्यवहार कैसा है कि वो सड़क पर जाते हुए लोग जो हैं दूसरों को मजाक उड़ाते हैं, उन पर हंसते हैं, वो पसंद नहीं है, लेकिन फिर भी अगर कोई chimney sweeper ऐसा करता है तो वो पार्डनेबल है, उसको वो माफ़ कर सकता है। एक बार उन्होंने खुद का इंसिडेंट बताया कि मैं खुद गिर गया था और कोई और मुझ पे हंसता तो मुझे बहुत बुरा लगता, लेकिन एक chimney sweeper बहुत खुशी के साथ, बहुत आनंद के साथ मुझे देख रहा था और एज अ जेंटलमैन मैं वहाँ पड़ा रहना चाहता था क्योंकि मेरा कुछ समय का गिरना उसको आनंद दे रहा था। चलिए नेक्स्ट पैरा देखते हैं। चलिए अब देखते हैं para number ten. I am by theory obdurate to the seductiveness of what are called fine set of teeth. वो कहता है कि मैं मनमर्जी का मालिक हूँ। ऑब्ड्यूरेट का मतलब होता है, ऑब्ड्यूरेट का मतलब है मैं मनमर्जी का मालिक हूँ, और सडक्टिवनेस होती है मोहकता, जो आकर्षण करने की क्षमता होती है। तो जो फाइन सेट ऑफ टीथ है, दांतों की जो मोहकता है, उसमें मैं मर्जी का मालिक हूँ। मुझे ज़रूरी नहीं है कि सबके दांत पसंद हों। Every pair of rosy lips the ladies must pardon me is a casket. मतलब जो रोज़ी लिप्स हैं उसके बीच जो दांत हैं मेरे लिए एक वो डब्बी के समान है। उनके जो लिप्स हैं लेडीज़ से वो क्षमा मांगता है कि मैं ऐसा बोल रहा हूँ, मुझे एक कैस्केट, एक डब्बी के समान लग रहे हैं जिसमें वो ज्वेल रखे जाते हैं, जिसमें वो दांत रखे गए हैं। ठीक है। प्रिज्यूमली होल्डिंग सच ज्वेल्स, जिन्होंने इन ज्वेल्स को होल्ड कर रखा है, but may think they should take leave to air them as freely as possible, कि वो उसको बहुत ही ज़्यादा घमंड करते हैं उन दांतों पर, तो ऐसा करना छोड़ देना चाहिए। जो लोग अपने दांत दिखाकर अपने दांतों पर घमंड करते हैं तो वो घमंड छोड़ देना चाहिए जितना भी पॉसिबल हो सके। The fine lady और fine gentleman who show me their teeth show me bones. तो जो लेडीज़ और जेंटलमैन मुझे अपने दांत दिखाते हैं तो ऐसा लगता है अपनी हड्डियां दिखा रहे हैं, वो दांत मेरे लिए एक हड्डियों के समान है। Yet must I confess that from the mouth of a true sweep a display of those white and shining ossifications strikes me as the agreeable anomaly in manners. लेकिन वही दांत एक स्वीप, वो हड्डियां अगर स्वीप दिखाए तो वो मेरे लिए हड्डियां नहीं हैं, वो सफ़ेद दांत के समान है। And and an allowable piece of foppery it is as when, और मैं उसको क्या है अनुमति देता हूँ। उन दांतों को देखना मैं पसंद करता हूँ क्योंकि वो दांत मुझे ऐसे लगते हैं, a sable cloud turns forth her silver lining on the night, in the night, कि जैसे कि एक काले बादल, काले बादलों के अंदर क्या है, बिजली चमकती है, चांदी जैसी बिजली चमकती है, तो वो दांत, उन स्वीपर्स के दांत, जब स्वीपर्स हंसते हैं तो जो ऐसा लगता है कि काले बादलों के अंदर बिजली चमक रही हो। तो हर किसी के दांत देखने उसको पसंद नहीं है, लेकिन वो स्वीपर के केस में इस चीज़ को अलाउ करता है। नेक्स्ट देखिए, इस पैरा में बताया है कि जो स्वीपर है वो दुर्भाग्य से स्वीपर बन गए हैं, कुछ ऊंचे कुल में पैदा होने के संकेत बताते हैं। It is like some remnant of gentry not quite extinct, ठीक है, रेमेंट ऑफ जेंट्री मतलब ऐसा लगता है कि ये बच्चे जो हैं किसी भद्र कुल में एक सज-, सज्जन लोगों के बीच पैदा हुए थे, जो अभी विलुप्त नहीं हुई है, जो रेस, जो प्रजाति उनके विलुप्त नहीं हुई है। A badge of better days मतलब उन पे एक निशानी, एक झलक दिखाई देती है कि इनके दिन भी कभी अच्छे थे। अ हिंट ऑफ नॉबिलिटी, तो अच्छे कुल की एक संकेत देखने को मिलते हैं, नॉबिलिटी के संकेत मिलते हैं। And doubtless under the obscuring darkness a double night of their forlorn disguisement often times lurketh good blood. तो उनके अंधकार भरे जीवन में ऐसा प्रतीत होता है जैसे वो अच्छे कुल में पैदा हुए हों, अच्छे घरों में, ठीक है, गुड ब्लड उनकी नसों में हो, ऐसा दिखाई देता है। And gentle condition, and gentle condition derived from lost ancestry and lapsed pedigree. Pedigree होता है वंश। ऐसा लगता है कि उनकी जो एंसेस्ट्री है, उनका जो वंश है वो लॉस्ट वंश है, वो किसी अच्छे कुल से आए हों, उनको अगवा कर लिया गया हो, उनको उठा लिया गया हो, वहाँ से उठाए हुए लगते हैं। The premature apprenticement of these tender victim give but too much encouragement. तो ये जो छोटे छोटे प्री मेच्योर वर्कर हैं, काम करने वाले हैं, ये बहुत ही जो कोमल सी उम्र होती है, टेंडर एज होती है, बहुत ही नाजुक एज में आकर क्या है, इनको अगवा कर लिया गया था और इनको काम पर लगा दिया गया था। I fear to clandestine and almost infantile abduction. Infantile abduction का मतलब है अपहरण किए हुए, जब ये शिशु के रूप में थे तब इनको अपहरण करके लाया गया है, ऐसा प्रतीत होता है। इनको देखने से ऐसा लगता है जैसे इनको अपहरण करके लाया गया हो। नेक्स्ट देखिए।
The seeds of civility and true courtesy, तो इसमें शिष्टाचार के भाव नज़र आते हैं। ऐसा लगता है कि इनके अंदर बहुत ही विनम्रता और शिष्टाचार है, किसी शिष्ट कुल में पैदा हुए हैं। So often discernible in these young grafts, मतलब ये डिसर्नेबल मुझे दिखाई देता है, प्रत्यक्ष रूप से दिखता है कि ये छोटे छोटे ग्राफ्ट इन्हीं बच्चों के लिए है जिनको यहाँ रूप परिवर्तित करके प्रतिरोपित कर दिया गया, कहीं से उठाकर यहाँ ला दिया गया है। Not otherwise to be accounted for, इसको गलत तरीके से मत लेना, लेखक कहता है कि कहीं से उठाकर इनको यहाँ पर लगा दिया गया है। Plainly hint at some forced adoption, ऐसा लगता है कि इनको फोर्स करके ये काम करवाया जा रहा है। Many noble Rachel mourning over mourning for their children, Rachel जैसी बहुत सी नोबल स्त्रियां हैं, रैचल के बच्चे को चुरा लिया गया था, तो बहुत सी नोबल कुल में पैदा हुई रैचल जैसी स्त्रियां जो अपने बच्चों के लिए विलाप करती होंगे, इवन इन आवर डेज, हमारे दिनों में भी। Countenance the fact the tales of fairy, ऐसा लगता है कि जैसे परियों की कहानियों में राक्षस बच्चों को उठा के ले जाते थे, तो वो परियों की कहानियाँ सही होती प्रतीत होती हैं कि बच्चों को उठाकर इस तरह के काम करवाए जाते हैं, वो राक्षसों के समान हैं लोग जो उठा के लाते हैं। Spiriting may shadow a lamentive verity, एक बहुत ही दुख भरी सच्चाई सामने लेके आती हैं ये कहानियाँ। And the recovery of young Montague to be a solitary instance of good fortune. इन देखो, एक मोंटेंग जो थे ये नोबल कुल में थे, इन ये कहाँ मिले थे वापस अपने परिवार को, नोबल फैमिली को कहाँ मोंटेंग कहाँ मिले थे, chimney sweepers का काम करते हुए मिल, मिले थे। तो इनसे भी पता चलता है कि ज़रूरी नहीं है chimney स्वीपर उन्हीं उस कुल में पैदा हुए हैं, chimney sweepers के घर में ही पैदा हुए हैं। कई बच्चे अगवा किए होते हैं जिनको ये काम ज़बरदस्ती करवाया जाता है। Okay, but Montague be but a solitary instance of good fortune out of many irreparable and hopeless definitions. तो बहुत सी ऐसी कहानियाँ हैं, बहुत से ऐसे परिवार हैं मोंटेंग जैसे बहुत से बच्चों को खोया होगा जो अभी तक अपने परिवार से मिल नहीं पाए हैं। तो इसमें यही बताया गया कि ये जो बच्चे हैं ज़रूरी नहीं है कि स्वीपर्स के घर में पैदा हुए हों, इनको अगवा किया हुआ है, अब हो सकता है अपहरण, इसके काफ़ी संकेत मिलते हैं। तो अब हम इसको कंप्लीट करेंगे नेक्स्ट क्लास में। Thank you very much for giving your precious time.